Hello everyone, welcome to legalstix law school. मेरा नाम है काशिफ खान और आज हम लोग बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर जिस पे Madhya Pradesh High Court का जजमेंट आया है उसको डिस्कस करने वाले हैं। सो Madhya Pradesh High Court ने कहा है कि अगर हस्बैंड जो है Wife को अपनी फैमिली को Financially Support करने से ऑब्जेक्ट करता है तो वो Cruelty माना जाएगा। इसके ऊपर ही जो आज का पूरा डिसीज़न है इसको हम डिस्कस करेंगे, जानेंगे कि इसका फैक्ट क्या था, जानेंगे क्या-क्या पॉइंट्स और आर्गूमेंट्स यहाँ पे कोर्ट के पास रखे गए हैं और ये भी जानेंगे कि क्या जो है फाइनल ऑब्जर्वेशन जो है यहाँ पे कोर्ट ने किया है। डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो आप सभी को मालूम हुआ कि जो Cruelty होती है वो एक mental cruelty होती है, एक फिजिकल Cruelty होती है। फिजिकल मतलब आप किसी को मार पीट रहे हो और mental cruelty मतलब आप उसको ताने वगैरह दे रहे हो, उल्टी सीधी बातें कर रहे हो, उसे डाउरी डिमांड कर रहे हो, उसको फाइनेंशियली कुछ इशू पर बोल रहे हो, ये सारी चीज़ें mental cruelty में आती है और इसी चीज़ को लेकर जो है यहाँ पर एक बहुत बड़ा जजमेंट आया है। case का नाम है पवन कुमार वर्सेस डॉक्टर बबीता जैन और यहाँ पे ये जो डिसीजन है वो है Madhya Pradesh High Court का, जहाँ पे जस्टिस Rohit Arya और जस्टिस संजय Sanjeev S Kalgaonkar जो है इनकी बेंच ने जो है ये जजमेंट दिया है। फर्स्ट अपील जो इनके पास फाइल हुई थी। Madhya Pradesh High Court ने ऑब्जर्व किया है कि हस्बैंड अगर ऑब्जेक्ट करता है अपनी Wife के act of financially supporting her parents तो ये जो है Cruelty माना जाएगा। मतलब कि अगर Wife अपने पैसे से अपने माता पिता को जो है सपोर्ट कर रही है और हस्बैंड जो है उसको मना कर रहा है तो ये Cruelty माना जाएगा। लेकिन क्या फैक्ट है कि इसका, उसको सबसे पहले समझते हैं। तो फैक्ट में अगर हम बात करें तो यहाँ पे हस्बैंड एंड Wife है। यहाँ पे हस्बैंड जो है वो पवन कुमार जिनका नाम है और जो Wife है उनका नाम है बबीता। तो बेसिकली जो है हम बात करें इन दोनों के बीच में बहुत लंबे समय से जो है एक दूसरे के साथ ये नहीं रह रहे थे और यहाँ पे ये एलिगेशन था कि हस्बैंड कोई काम वगैरह नहीं करता है और जो Wife है वो जो है एक डॉक्टर है और वो जो है फाइनेंशियली जो है वो सारी अर्निंग घर में करती हैं। अब वो अपने हस्बैंड को भी Financially Support करती थी और उनके माता पिता जो लड़की के माता पिता हैं वो भी उतने ज़्यादा मतलब फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं थे, इसलिए वो अपने माता पिता को भी सपोर्ट करती थी। हस्बैंड जो है वो उनको ऑब्जेक्ट करता था कि आप जो है अपने माता पिता को सपोर्ट ना करें। इवन हस्बैंड जो है जो Wife के एम्प्लॉई हैं, एम्प्लॉयर है बेसिकली, जो उसको जिसने उनको जॉब दिया, जहाँ पे वो काम करते थे एज अ डॉक्टर, उनको भी जो है कहता था कि आप जो है मेरी परमिशन के बगैर कैसे इसको एम्प्लॉयमेंट दे सकते हैं। तो ये बहुत जो case है वो जाके फैमिली कोर्ट में आया। फैमिली कोर्ट में जब Wife ने इस सारे ग्राउंड्स पे कि वो अपने मेरे हस फैमिली को जो है वो सपोर्ट करने से मुझे रोकता है, मुझे जॉब करने पे मुझे टोकता है, तो ये सारी चीज़ों को लेके जब एज ए Cruelty पे के ग्राउंड पे section 13 of Hindu marriage act के अंदर में वो जो फैमिली कोर्ट जो है अशोक नगर यू एम पी में, वहाँ जब गई तो वहाँ के फैमिली कोर्ट ने उनको divorce दे दिया on the ground of cruelty. अब जब ये divorce मिल गया तो इसी divorce के जो जजमेंट है उसको चैलेंज किया यहाँ पे हस्बैंड ने Madhya Pradesh High Court में, और Madhya Pradesh High Court में फिर यहाँ पर ये कहा गया कि ये जो Cruelty का ग्राउंड पे मैरिज को डिज़ोल्व किया गया है, या जो हम कह लें और फाइनेंशियली एक्सप्लॉयटेशन और इमोशनल एब्यूज़ वाला जो सारा अदर ग्राउंड्स हैं उस पर जो है जो ग्राउंड्स पे जो divorce दिया गया है वो divorce का ग्राउंड ही गलत है और इसको जो है हस्बैंड ने फिर Madhya Pradesh High Court ने चैलेंज किया। और Madhya Pradesh High Court में जब ये मामला पहुंचा तो Madhya Pradesh High Court ने कहा कि हस्बैंड अगर Wife को उसके फैमिली को सपोर्ट करने से रोकता है तो वो जो है Cruelty माना जाएगा, पहली बात। दूसरा कि अगर हस्बैंड ये जो चेक कर रहा है कि भाई वो जाके क्या करता है, एम्प्लॉयर को उसके कहता है कि आपने मेरी परमिशन के बगैर मेरी Wife को एम्प्लॉयमेंट कैसे दे दिया, ये सब जब सारी बातें करता है, इससे ये होता है कि वो जो है उसका जो परमिशन है एक तरह से अगर हम लेंगे, हस्बैंड से परमिशन लेके अगर Wife ये काम करे तो मतलब इसका मतलब ये थोड़ी कि Wife slave है उसकी, है ना, उसकी भी एक अपनी identity है, है ना। तो अगर ये हस्बैंड जो है ये चीज़ कर रहा है तो क्या है यहाँ पे वो कॉन्स्टिट्यूट कर रहा है Cruelty. तो ये जो दोनों एक्ट है हस्बैंड का बेसिकली अगर हम बात करें तो इस दोनों एक्ट को यहाँ पर जो Madhya Pradesh High Court है उन्होंने क्या कहा कि Cruelty होगा। और यहाँ पे जो फैमिली कोर्ट का डिसीजन था वहाँ पे Madhya Pradesh High Court ने कहा कि वो डिसीजन सही है और हस्बैंड की जो पिटीशन है उसको यहाँ पे कोर्ट ने डिसमिस में कर दिया। एक बात यहाँ पे और भी जानने वाली है कि सेम चीज़ अगर हस्बैंड की साइड से होती है, हस्बैंड अपने माता पिता को Financially Support करे और Wife मना करे तो वो भी Cruelty माना जाता है। तो यहाँ पे भी Wife अगर अर्निंग है और अपने अपने फैमिली को सपोर्ट कर रही है तो यहाँ पे हस्बैंड की ऊपर कोई ये राइट नहीं बनता कि वो उसको मना करे, पहली बात। दूसरी बात यहाँ पे ये है जो मेन कोर्ट ने यहाँ पे ऑब्जर्व करी है कि किसी भी तरीके का कंट्रोल नहीं है। आपकी शादी हुई है, ये चीज़ हम एडल्ट्री वाले पॉइंट में भी हमने पढ़ा था कि जब एडल्ट्री का जजमेंट आया था उसमें भी कहा गया था कि Wife जो है slave नहीं है कि आपने कंसेंट दे दी तो एडल्ट्री नहीं हुआ, आपने कंसेंट नहीं दी तो एडल्ट्री हो गया। इसी तरीके से वो भी इंडिपेंडेंट है जॉब करने के लिए और सारी चीज़ें करने के लिए। तो यहाँ पर अगर आप उसके एम्प्लॉयर को ये कहते हो कि आपने जॉब कैसे दे दी मेरी परमिशन के बिना, तो ये भी जो है एक अमाउंट ऑफ Cruelty है और वो उसकी slave नहीं है, उसकी खुद की identity है और ख़ुद जो है वो अगर पढ़ी लिखी है तो जॉब कर सकती है। तो हस्बैंड के जो भी एलिगेशंस थे उनको भी यहाँ पे कोर्ट ने खारिज किया। ये भी पाया कि हस्बैंड जो है वो कोई फाइनेंशियली अपने अपने फाइनेंशियली इनकम का कोई सपोर्ट नहीं दे पाया और यहाँ पे फिर यहाँ पर डिसीजन Madhya Pradesh High Court का Wife के फेवर में आया और यहाँ पे उन्होंने कोर्ट पूरे के पूरे तरीके से जो है हस्बैंड की पिटीशन को डिसमिस कर दिया। तो बेसिकली ये था आज का हमारा अपडेट। I hope इस अपडेट में इस case से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर हो गई होगी। फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आपके लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है कि legalstix आपके लिए लाया है जुडिशरी का रामबान कोर्स। इस कोर्स में आप पूरे 20 स्टेट के लोकल लॉज, माइनर लॉज और मेजर लॉज को कवर कर सकते हैं। सारी क्लासेस आपकी लाइव एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा कराई जाती है। कोर्स का ड्यूरेशन है वन ईयर का और टोटल जो है अभी फीस है इसकी वो है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जिसमें अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे के आर के ट्वेंटी तो आपको बीस परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलता है। जल्दी से जाइए हमारे वेबसाइट पे कोर्स के सेक्शन में और इस कोर्स को जल्द से जल्द परचेस करिए और जुड़िए हमारे जुडिशरी के रामबान कोर्स से हमारे साथ। मिलते हैं इसी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.